हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? आपने बिल्कुल सही टाइटल पढ़ा है, forex illegal in Pakistan now. ये लीगल कब थी जनाब? बड़े शोर आ रहे हैं, बड़े कमेंट आ रहे हैं, बैक टू बैक कमेंट्स आ रहे हैं, बताएं भाई forex illegal है पाकिस्तान में, लीगल है पाकिस्तान में, भाई फॉरेक्स पाकिस्तान में इलीगल है या इलीगल नहीं है? इस वीडियो में कोशिश करूंगा कि मैं आपको इन्हीं बातों का जवाब दूं, लेकिन आप कमेंट में लिखें कि फॉरेक्स लीगल कब थी पाकिस्तान में, उसके बारे में बताएं मुझे। और आज मैं कोशिश करूंगा कि आपको बताऊं कि अगर पाकिस्तान जो, जो रिसेंट नोटिफिकेशन आया है by the State Bank of Pakistan, and अब आपको आपके बैंकों की तरफ से इस तरह के नोटिफिकेशन आ रहे हैं और इस तरह के भी एसएमएस आ रहे हैं, इनके अंदर क्या है, बैंक्स क्या कहना चाह रहे हैं आपको, और पाकिस्तान में फॉरेक्स का लीगल स्टेटस क्या है, क्या ये इलीगल है, क्या ये लीगल है, और अगर आपने करना है तो कैसे करना है। आज मैं आपको इन सारी बातों का जवाब देने वाला हूं, लेकिन आप अपनी राय अभी से पोस्ट करना स्टार्ट कर दें। तो my name is Raheel Nawaz and welcome to Forexustaad.com। ये वीडियो इंडिया पाकिस्तान के लोगों के लिए, इसके अलावा पूरी दुनिया में जितने भी लोग Forex Trading के काम ऊपर काम करते हैं उनके लिए है। सबसे पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान की। 18 मई 2022 को state bank of Pakistan एक नोटिफिकेशन इशू करता है जिसमें वो कहता है कि ऑफशोर कंपनीज में इन्वेस्टमेंट ना करें, वो इलीगल है। इसका क्या मतलब था? उसमें वो क्लियर कट ओक्टा फॉरेक्स का नाम यूज करते हैं। state bank of Pakistan की वेबसाइट में ये नोटिफिकेशन आपके सामने आपको नजर आ रहा है। इसके बाद state bank of Pakistan advise करता है अपने बैंक्स को, जिसमें अल्फला, एमसीबी और बाकी जितने भी बैंक्स हैं, कि वो अपने कस्टमर्स को बताएं कि ऑफशोर कंपनीज में इन्वेस्ट ना करें। ऑफशोर कंपनीज के अंदर ओक्टा एफएक्स जैसे ब्रोकर जितने भी जो पाकिस्तान में रजिस्टर नहीं है और वो पूरी दुनिया में ऑपरेट कर रहे हैं। state bank of Pakistan इस लोकेशन में बताता है कि ऐप्स, वेबसाइट और जितने भी ऑनलाइन इस तरह के काम चल रहे हैं उनके अंदर इन्वेस्टमेंट ना करें, इंक्लूडेड Forex Trading. सो हमारे माइंड में as a Pakistani, as a Indian आता है कि क्या पाकिस्तान में Forex Trading illegal है? No my dear friend, it does not mean कि Forex Trading illegal है। इलीगल है ऑफशोर ब्रोकर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना या ऑफशोर ब्रोकर के अंदर आप पाकिस्तान से जो पैसा बाहर भेज रहे हैं। देखिए पाकिस्तान में डॉलर की कीमत आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं दो सौ सत्ताईस रुपए फी डॉलर हो चुका है। आने वाले दिनों में ये ढाई सौ रुपए तक जाने की प्रिडिक्शन की जा रही है। वो उसकी वजह क्या है कि पाकिस्तान के पास डॉलर नहीं है। अब डॉलर नहीं है तो हम लोग जो जितने पाकिस्तान में डॉलर हैं वो भी बाहर भेज रहे हैं ऑफशोर कंपनीज के अंदर। तो that's why State Bank of Pakistan को ये स्टेप लेना पड़ा। अच्छा, ट्रेडिंग illegal नहीं है, Forex Trading illegal नहीं है। फॉरेक्स ब्रोकर के अंदर जो फॉरेन ब्रोकर हैं, जिस तरह सच लाइक ऑक्टा, उसके अंदर इन्वेस्टमेंट illegal है। तो Forex Trading Pakistan में कैसे हो सकती है? तो पाकिस्तान का अपना ही एक ब्रोकर है पीएमईएक्स। पीएमएक्स के साथ आप राब्ता करके वहां पे अकाउंट ओपन करके तो यहां पे ट्रेडिंग कर सकते हैं। ये भी Forex Trading ही है, लेकिन ये पाकिस्तानी ब्रोकर के साथ है। जिस तरह इंडिया में, इंडिया के जितने भी दोस्त देख रहे हैं हमारी वीडियो, वो इंडियन फ्रेंड, इंडियन बैंक्स जो ऐसे ब्रोकर हैं जो इंडिया से रेगुलेटेड है, वहां पे वो इन्वेस्टमेंट करके ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो पूरी दुनिया में ये रूल है कि जिस कंट्री से कोई भी ब्रोकर रेगुलेटेड है उस कंट्री में वही रेजिडेंस बंदा उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करके ट्रेडिंग करे। तो हमारे पास ये जो ब्रोकर हैं सच एज लाइक ओक्टा और बाकी जितने भी ब्रोकर हैं, इनके अंदर जो हम पाकिस्तान से बाहर पैसे भेजते हैं, इसका डायरेक्टली पाकिस्तान को नुकसान है। That's why State Bank of Pakistan ने ये एडवाइजरी इशू की। अब state bank of Pakistan अगर जो भी बंदे ओक्टा एफएक्स में जितने भी लोकल डिपॉजिट प्रोवाइड कर रहे हैं ब्रोकर, उनके अंदर भी अगर आप अपने बैंक से लोकल डिपॉजिट करते हैं, आपका बैंक अकाउंट फौरन से पहले सस्पेंड कर दिया जाएगा। सो, एक चीज यहां पे समझने की है कि Forex Trading illegal नहीं है, illegal है फॉरेन ब्रोकर्स के साथ काम करना। मैं लाइव स्ट्रीम स्ट्रीम कर रहा होता हूँ और Forex Trading की वीडियोस बना रहा होता हूँ, तो मेरा अकाउंट पाकिस्तानी ब्रोकर यानी कि पीएमईएक्स के साथ मौजूद है और मैं पीएमएक्स पे ही अपनी ट्रेडिंग कर रहा होता हूँ। और जो बाकी दोस्त हैं उनको भी यही मैं एडवाइस करूंगा कि अगर आप पाकिस्तान में रहते हुए वर्क करना चाहते हैं तो आप पीएमईएक्स की वेबसाइट पे जाके वहां पे अकाउंट क्रिएट कर लें और पीएमईएक्स के किसी पीएमएक्स के अंदर अकाउंट ओपन करके वहां पे ट्रेडिंग करें, बजाय इसके कि अपना पैसा आप बाहर भेजें। और जितने भी दोस्त हमें दूसरी कंट्रीज से देख रहे हैं वो उसी हिसाब से ट्रेडिंग करें जिस हिसाब से उनकी कंट्रीज के रूल्स के मुताबिक उनको अलाउ किया जाता है। सो, आज की वीडियो में मैंने ये बताने की कोशिश की कि Forex Trading Pakistan में illegal है या नहीं। तो सबसे पहली बात यह कि ये illegal नहीं है। illegal क्या है कि आप किस ब्रोकर के साथ काम करते हैं। जो पाकिस्तान से रेगुलेटेड है उसके अंदर काम करें तो कोई इशू नहीं है। जिस तरह के इंडिया में भी जो इंडिया से रेगुलेटेड है उसके अंदर काम करें तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि illegal कैसे हो सकता है? पाकिस्तानी अपना ब्रोकर है, वो पीएमईएक्स एसईसीपी से रेगुलेटेड है और एसईसीपी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान खुद जो है वो ओन करती है, तो वो illegal कैसे? तो Forex Trading illegal नहीं है, ब्रोकर्स illegal हैं जिन ब्रोकर्स के ऊपर आप काम करते हैं। सो स्टेट बैंक का ये नोटिफिकेशन और ये जो आपको एसएमएस आ रहे हैं या जो आपको ये वेब पोर्टल पे मैसेजेस देखने को मिल रहे हैं बैंक्स की तरफ से, ये बिल्कुल ऑथराइज्ड हैं और बिल्कुल सही हैं। आप लोग इनको फॉलो करें और अगर आप इनको फॉलो नहीं करेंगे तो आपका फौरन से पहले बैंक अकाउंट सस्पेंड कर दिया जाएगा और हो सकता है कि आपके सारे बैंक अकाउंट सस्पेंड कर दिया जाए।
और आपको जो है वो हाईवी जुर्माना भी हो, या आपको ये एक ऐसा केस है जिसके अंदर आपकी जमानत भी नहीं होगी। सो बी केयरफुल, ठीक है जी। आ, मैं आपको ये एडवाइस करूंगा कि आप अपनी कंट्रीज के लॉ के मुताबिक आ, उन कंपनीज में इन्वेस्ट करके ट्रेडिंग करें जो आपकी कंपनी में अलाउ करी जाती हैं। अच्छा, अब हमारा एक एजुकेशनल पोर्टल है, हम उसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह लाइव आके आपको ट्रेडिंग कर रहे हैं। आप PMX पे करें या किसी भी ब्रोकर पर कर करें, it's totally up to you. पर नाउ मैंने आपको साफ बता दिया कि Forex Trading Pakistan में इलीगल नहीं है, लेकिन वो ब्रोकर इलीगल है, उनको आप अवॉइड करें। और आप इसके बारे में क्या जानना चाहते हैं और कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट में अपनी राय पोस्ट करें, सो मैं इंशाल्लाह उसका भी आंसर कर दूंगा। तो इस वीडियो के थ्रू मैंने आपको बता दिया कि Forex Trading Pakistan में इलीगल है या नहीं है। तो ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा था, मैंने कहा चलो इसके ऊपर वीडियो बना दें। So forex trading is not illegal, illegal your broker, ठीक है जी। इसी तरह से मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। हमारा जो UBL बैंक है, MCB है, अल्फलाह है, ये रेगुलेटेड ब्रोकर है बाय SECP, ठीक है जी। अगर हम कोई और एक ABCD बैंक आ जाता है और हमें कहता है मेरे मुझे अपने पैसे जमा कराओ, तो उधर पैसे जमा करवाना इलीगल है। वहां के क्लाइंट भी इलीगल होंगे और वो अदारा भी इलीगल होगा। सो ये बिल्कुल ऐसा ही कॉन्सेप्ट है। अगर आपका कोई बाहर अजीज रहता है और वो आपके अकाउंट में डिपॉजिट कर दे किसी ऐसे फॉरेन ब्रोकर के साथ, तो जिसका पाकिस्तान से कोई लेना देना ना हो, तो वो एक अलग बात है, वो एक एक्सेप्शनल केस है। सो लेकिन अगर आप पाकिस्तान से पैसे भेज रहे हैं तो ये गलत बात है। अगर आप इंडिया से पैसे भेज रहे हैं तो फिर आप कानून के शिकंजे में आएंगे। सो अपने आप को देखें, अपनी ट्रेडिंग को देखें और उससे प्रॉफिट करें। मुझे अपनी दुआ में याद रखें, वीडियो के बारे में फीडबैक दें। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।